दोस्तों, डिजिटल करेंसी की ओर पहला कदम बढ़ाते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक electronic voucher based digital payment system को लॉन्च कर दिया है, Jiska name hai e-rupi. दोस्तों, इस प्लेटफॉर्म को National Payment Corporation of India यानी कि जिसे आप एनपीसीआई कहते हैं, उसने Department of Financial Services, Ministry of Health and Family Welfare और नेशनल हेल्थ अथॉरिटी द्वारा डेवलप किया गया है। यह एक पर्सनल स्पेसिफिक और पर्पस स्पेसिफिक पेमेंट सिस्टम होगा। दोस्तों, e-rupi एक कैशलेस और कॉन्टैक्टलेस डिजिटल पेमेंट मीडिया होगा। जैसे हम लोग दोस्तों जनरल करेंसी जो हमारी होती है वो पेपर की होती है, उस तरह का ये करेंसी नहीं होने वाला है। ये करेंसी बेनिफिशरी के मोबाइल फ़ोन में एसएमएस या क्यूआर कोड के तौर पर आएगा। शुरुआत में यह एक prepaid gift voucher की तरह होगा और इसे स्पेसिफिक सेंटर पर बिना किसी क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या मोबाइल ऐप या इंटरनेट बैंकिंग के रिडीम किया जा सकेगा। दोस्तों, e-rupi बेनिफिशरी को बिना किसी फिजिकल इंटरफेस के डिजिटल सर्विसेज के स्पॉन्सर से कांटेक्ट करेगा। दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि कैसे जारी किया जाएगा ये e-rupi voucher. इस सिस्टम को एनपीसीआई द्वारा उसके यूपीआई प्लेटफॉर्म पर डेवलप किया गया है। इसमें बैंकों को शामिल किया गया है जो इन वाउचर को जारी करने का काम करेगी। किसी भी कॉरपोरेट या सरकारी एजेंसी को इसे प्राप्त करने के लिए पार्टनर बैंक से कांटेक्ट करना होगा, जो प्राइवेट और सरकारी दोनों हो सकते हैं। इसके साथ साथ इस बात की भी जानकारी देनी होगी कि ये किसके लिए और किस उद्देश्य से लिया जा रहा है। बेनिफिशरी की पहचान उनके मोबाइल नंबर से किया जाएगा, उनके मोबाइल नंबर से की जाएगी। बैंक द्वारा सर्विस प्रोवाइडर को किसी व्यक्ति के नाम का वाउचर सिर्फ उसी व्यक्ति को दिया जाएगा। आइए अब दोस्तों जानते हैं कि e-rupi का इस्तेमाल आप कहां-कहां कर सकते हैं। दोस्तों, सरकार के मुताबिक e-rupi वेलफेयर सर्विसेज की लीक प्रूफ डिलीवरी की पुष्टि करेगा। इसका इस्तेमाल mother and child welfare scheme में होगा। उसके बाद टीबी इरेडिकेशन प्रोग्राम के तहत दवाओं और न्यूट्रिशनल सपोर्ट में इसका यूज किया जाएगा। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना और फर्टिलाइजर सब्सिडी के तहत सुविधा देने के लिए किया जा सकता है। इसके साथ ही सरकार ने यह भी कहा है कि प्राइवेट सेक्टर भी अपने कर्मचारियों को welfare and corporate social responsibility programme के तहत डिजिटल वाउचर दे सकता है। तो दोस्तों, ये थी कुछ e-rupi के बारे में जानकारी। अगर आपका कोई भी e-rupi से रिलेटेड और भी सवाल हो तो इस video के नीचे आप कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। और अगर आपने इस video को अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिए। साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और जिन्होंने हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब कर रखा है उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद।